Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So आज हम पढ़ने वाले हैं कि Karl Pearson coefficient of correlation हम shortcut Method से कैसे कैलकुलेट करते हैं। इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने Actual Mean method से आपको Karl Pearson coefficient of correlation calculate करना सिखाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां जाके देख लीजिएगा। So without wasting any time let's get started. अब shortcut Method से हम कैसे कैलकुलेट करते हैं Karl Pearson coefficient of correlation, तो उसका फॉर्मूला हमें ये गिवन है, लेकिन पहले उससे पहले ये जानना जरूरी है हम shortcut Method कब लगाते हैं। सपोज अगर हमने Arithmetic Mean निकाला एक्स सीरीज का और वाई सीरीज का, अगर तो वो हमारा डेसिमल में नहीं आया या फ्रैक्शन में नहीं आया तो हम Actual Mean method से coefficient of correlation निकाल लेंगे। लेकिन अगर हमारा Arithmetic Mean जो है वो एक्स सीरीज या वाई सीरीज में से किसी का भी Arithmetic Mean अगर डेसिमल्स में या फ्रैक्शंस में आता है तो हम shortcut Method से आर कैलकुलेट करते हैं। Shortcut Method को हम Assumed Mean method भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो, n multiply by summation dx dy minus summation dx multiply by summation dy over under root n multiply multiply by summation dx square over summation dx whole square multiply by under root n multiply by summation dy square minus summation dy whole square, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब इसमें हम कैसे कैलकुलेट करेंगे dx dy, ये क्वेश्चन की हेल्प से आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो मैंने एक क्वेश्चन लिया है, find the coefficient of correlation from the following data. एक क्वेश्चन ले लिया है मैंने जिसमें हमें एक्स सीरीज गिवन है और वाई सीरीज का क्वेश्चन गिवन है। देखो एक्स एक्स वेरिएबल गिवन है और वाई वेरिएबल गिवन है। एक्स वेरिएबल हमें दे रखा है तो ये हमें हॉरिजॉन्टल फॉर्म में दिया है, तो हम इसे वर्टिकल में पहले लिख लेंगे। तो हमने एक्स को वर्टिकल फॉर्म में लिख लिया है। देखो अब इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये कैलकुलेट करके देखेंगे कि इसका जो Arithmetic Mean है वो कितना आ रहा है। तो जब हम इसे टोटल करेंगे, समेशन एक्स जब हम इसे टोटल करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 125, ठीक है। और n हमारा कितना है, 1 2 3 4 5 6 7 8, n है हमारा 8, ठीक है। तो जब हम x बार निकालेंगे समेशन x ओवर n, तो ये आ जाएगा 125 ओवर 8, तो ये आ जाएगा हमारा 15.62। अब ये डेसिमल में आ गया है तो r हम Actual Mean method से नहीं कैलकुलेट कर सकते, नहीं तो वो कैलकुलेशन बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी, ठीक है। तो उसी तरीके से तो हम इसमें कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, हम इसमें लगाएंगे Assumed Mean method वाला फॉर्मूला या फिर shortcut Method लगाएंगे। तो देखो अब इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम dx कैलकुलेट करते हैं। dx कैसे कैलकुलेट करते हैं, dx का हमारा फॉर्मूला होता है x माइनस ए, ठीक है। A है हमारा Assumed Mean, इसमें हम Actual Mean नहीं लेते हैं क्योंकि Actual Mean हमारा डेसिमल में आ गया है, तो हम x सीरीज में कोई भी a ले सकते हैं। अब a क्या लेंगे हम, हम कुछ भी a ले सकते हैं। सपोज मैंने a यहाँ पे ले लिया 16, आप कुछ भी ले सकते हो, आप 18 ले सकते हो, 12 ले सकते हो, 10 ले सकते हो, मैंने 16 ले लिया है। तो हम dx कैलकुलेट करेंगे। देखो 10 माइनस 16 तो ये हमारा आ जाएगा माइनस का 6, 12 माइनस 16 माइनस का 4, ठीक है, 18 माइनस 16 प्लस का 2, then 16 minus 16 is 0, 15 minus 16 is minus 1, 19 minus 16 is plus 3, 18 minus 16 is plus 2, 17 minus 16 is plus 1। तो ये हमारा आ जाएगा dx, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका टोटल कर देंगे। देखो अब हम इसका टोटल कर देंगे dx का, तो जब हम टोटल करेंगे समेशन dx तो ये हमारा आ जाएगा, जब प्लस माइनस का हम इकट्ठा वो कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा 3। हमें क्या चाहिए, dx स्क्वायर भी चाहिए, तो हम इसका स्क्वायर भी कर देते हैं। देखो 6 का स्क्वायर जब माइनस माइनस का स्क्वायर होता है, minus six into minus six तो माइनस कट जाता है, तो ये आ जाएगा पॉजिटिव 36, 4 का स्क्वायर 16, 2 का स्क्वायर 4, 0 का स्क्वायर 0, 1 का स्क्वायर 1, 3 का स्क्वायर 9, 2 का स्क्वायर 4, 1 का स्क्वायर 1, ठीक है। तो ये हमारा dx स्क्वायर आ गया। अब इसी तरीके से हम y सीरीज भी लिख लेंगे, जो हमारी ऊपर y सीरीज थी इसको भी हम ऐसे ही लिख लेंगे। देखो 30, 35, 45, 44, then 42, 48, 47 and 46। अब इसका भी टोटल कर लेंगे ये देखने के लिए कि इसका ये भी डेसिमल में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसका जब हमने टोटल करा तो ये हमारा आ जाएगा 337 और n तो हमारा 8 है ही, हमने पहले भी कैलकुलेट करा है, ये 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो n हमारा 8 ही है। तो इसी तरीके से हम y बार भी कैलकुलेट कर लेंगे, summation y over n। Summation y है हमारा 337 और n है हमारा 8। तो जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 42.12। अब ये भी हमारा डेसिमल में आ रहा है तो इसमें भी, तो इसलिए हम ये, क्योंकि ये दोनों डेसिमल में आ रहे हैं तो इसलिए हम Assumed Mean method या Shortcut Method लगा रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से हम अब dy कैलकुलेट कर लेंगे। वो कैसे होता है, वो y माइनस ए। अब इसमें भी हम एक Assumed Mean ले लेंगे, इसमें भी, भी हम कोई भी आइटम को एज्यूम्ड मान सकते हैं। जैसे मैंने इसमें 42 को एज्यूम्ड मान लिया, ठीक है, आप 44 भी ले सकते हो, 45 भी ले सकते हो, कोई भी ले सकते हो, ये आपकी मर्जी है। इसको मैंने ए ले लिया है तो ये 42 आ जाएगा हमारा। तो बिल्कुल ऐसे ही हम कैलकुलेट करेंगे, 30 माइनस 42 तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेल्व, thirty five minus forty two ये minus seven, forty five minus forty two plus का three, forty four minus forty two plus का two, forty two minus forty two zero, then forty eight minus forty two ये हमारा आ जाएगा प्लस का six, forty seven minus forty two plus का फाइव, ठीक है, फिर हमारा आ जाएगा forty six minus forty two plus का फोर, तो ये हमारा डी वाई आ जाएगा। ठीक है, अब इसका भी हम टोटल कर लेते हैं, समेशन डी वाई, जब हमने इसका टोटल करा माइनस प्लस का इकट्ठे तो ये हमारा आ जाएगा वन। ठीक है, अब हमें डी वाई का स्क्वायर कर लेते हैं। इसका स्क्वायर करेंगे, जब हम ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे तो माइनस माइनस कट जाएगा तो ये आ जाएगा one hundred forty four, seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन, थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर, जीरो का जीरो, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आ जाएगा। तो इसका भी हम टोटल कर देंगे। तो जब हम इसका टोटल करेंगे, जब हम इसका टोटल करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा टू हंड्रेड एंड एट्टी थ्री। तो जब हम इस सब का टोटल करेंगे तो ऐसे ही हम डी एक्स स्क्वायर का भी टोटल कर लेते हैं। डी एक्स स्क्वायर का जब हम टोटल करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा सेवेंटी वन। ठीक है, अब हमें एक चीज और चाहिए, हमें क्या चाहिए, हमें डी एक्स डी वाई भी चाहिए। D x D Y, D x को डी वाई से मल्टीप्लाई करेंगे। अब हमें डी एक्स हमने कैलकुलेट कर रखा है और डी वाई भी कर रखा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो। Minus six into minus twelve, तो माइनस माइनस कट जाएगा तो सेवेंटी टू आ जाएगा। Four into seven is twenty eight, two into three is six, zero into two is zero, then one into zero is zero, three into six is eighteen, two into five is ten, then one into four is four. ठीक है, तो अब इसका भी टोटल कर लेंगे, समेशन डी एक्स डी वाई। तो ये जब हम इसका टोटल करेंगे, सबका टोटल करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा वन हंड्रेड एंड थर्टी एट। ठीक है, अब हमारे पास ये सारी चीजों का टोटल आ रखा है। अब हमने क्या करना है, बस इसे फॉर्मूला में पुट कर देना है। देखो अब हम इसे फॉर्मूला में पुट कर रहे हैं। देखो हमारा फॉर्मूला क्या होता है आर का, हमारे आर का फॉर्मूला होता है N multiply by summation d x d y over summation d x summation d y over under root n multiply by summation d x square minus summation d x whole square N multiply by summation d y square minus summation d y का होल स्क्वायर, ठीक है। अब जो हमने वैल्यूज कैलकुलेट करी है बस उसे फॉर्मूला में पुट करना है। एन हमने कितना कैलकुलेट करा था, एट, एट था हमारा एन, देखो हमारा एन कितना था, एट था, ठीक है। और हम, हमारा वो कितना आया है, summation d x d y, summation d x d y हमारा आया है वन थर्टी एट, तो ये आया है हमारा one hundred and thirty eight minus summation d x और समेशन डी एक्स और समेशन डी वाई। अब समेशन डी एक्स हमारा कितना है, देखो समेशन डी एक्स है थ्री और समेशन डी वाई है वन, तो ये आ जाएगा हमारा देखो थ्री मल्टीप्लाई बाय वन, ठीक है। तो जो ये थ्री है हमारा, ये हमारा नेगेटिव का है, ठीक है। तो ये जो हमारा यहाँ पे थ्री आया है ना, तो ये हमारा नेगेटिव का थ्री है ये, ठीक है। तो बिल्कुल हमने इसको ऐसे पुट कर दिया। अब हमें नीचे पुट करना है, एन की वैल्यू हमारी एट है, multiply by summation d x square. D x square का देखो हमारा कितना है, डी एक्स स्क्वायर ये है, डी एक्स स्क्वायर है हमारा वन सेवेंटी वन और डी वाई स्क्वायर है हमारा टू एट्टी थ्री, ठीक है। तो डी एक्स स्क्वायर हमारा सेवेंटी वन है, multi eight multiply by seventy one minus और summation d x, summation d x हमारा कितना था माइनस थ्री, इसका होल स्क्वायर, ठीक है। इसी तरीके से एन है हमारा एट और समेशन डी वाई स्क्वायर हमने अभी आपको बताया था मैंने, तो ये है हमारा टू एट्टी थ्री, तो ये आ जाएगा हमारा two eighty three minus summation d y whole square. D y हमारा कितना था वन, वन का होल स्क्वायर। अब हमने वैल्यूज पुट कर दी है फॉर्मूला में, बस अब हमें इसे सॉल्व करना है। देखो जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे eight into one hundred thirty eight, तो ये हमारा आ जाएगा one thousand one hundred and four plus, ये प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो ये आ जाएगा। और इसके नीचे जब हम करेंगे एट मल्टीप्लाई बाय सेवेंटी वन, ये हमारा आ जाएगा five hundred and sixty eight minus three का स्क्वायर पॉजिटिव का नाइन आ जाएगा over eight multiply by two eighty three जब हम करेंगे तो ये आ जाएगा two thousand two hundred and sixty four minus one, one का स्क्वायर वन आ जाएगा, ठीक है। तो जब हम कैलकुलेट करेंगे, इनको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा one hundred, one thousand one hundred and seven over, तो जब हम इसे माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा five hundred fifty nine multiply by, इसको जब हम माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा two thousand two hundred and sixty three, ठीक है। तो जब हम आर कैलकुलेट करेंगे वन वन जीरो सेवन ओवर इन दोनों का जब हम अंडर रूट निकालेंगे, ठीक है, इसका अंडर रूट और इसका अंडर रूट को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा one hundred, one hundred and twenty four point seventy two. तो जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा जीरो पॉइंट नाइन एट। तो ये पॉजिटिव का है तो ये भी हमारा आ जाएगा high degree of positive correlation. Okay, I hope आपको Actual Mean method जो है वो भी, सॉरी, आपको Assumed Mean method भी क्लियर हो गया होगा। Shortcut Method से हम Karl Pearson coefficient of correlation कैसे कैलकुलेट करते हैं। इनकेस अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और हाँ, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you.